झांसी के बड़ा गांव थाना इलाके में एक खदान धंस गई। खदान में अचानक धंसने से महिला मजदूर मलबे में दब गई। आनन फानन में प्रशासनिक अधिकारी मौके पर पहुंचे और पॉकलैंड मशीनों की सहायता से पत्थरों को हटाकर महिला की तलाश शुरू कर दी गई है। ओरछा निवासी सुनील और उसकी पत्नी ग्राम दिगारा में स्थित एक पत्थर मिट्टी खदान पर काम करते हैं। बता दें कि जब सुनील पानी पीने गया हुआ था, लौटकर उसे पत्नी दिखाई नहीं दी। उसने तलाश शुरू की। वहां लोगों से जानकारी मिली कि कुछ मिट्टी धंस गई है, उसी मलबे में उसकी पत्नी भी दब गई है। तो बता दें कि झांसी के बड़ा गांव थाना इलाके का ये पूरा मामला बताया जा रहा है, जहां पर खदान के अचानक धंसने से महिला मजदूर मलबे में दब गई। आनन फानन में प्रशासनिक अधिकारी भी वहां पर मौके पर पहुंची और पोकलैंड मशीन की सहायता से पत्थरों को हटाकर महिला की जो तलाशी है वो शुरू कर दी गई है। बताया जा रहा है कि ओरछा निवासी सुनील और उसकी पत्नी ग्राम दिगारा में स्थित एक पत्थर गिट्टी खदान पर काम करते हैं और इसी वजह से जब सुनील पानी पीने गया हुआ था तो लौटकर उसे अपनी पत्नी दिखाई नहीं दी, तो उसने तलाश शुरू की। वहां लोगों, वहां जो लोग मौजूद थे उन्होंने उसे बताया कि कुछ मिट्टी यहाँ धंस गई है, उसी मलबे में हो सकता है उसकी पत्नी वहां दब गई हो और उसके बाद वहां पर तलाशी शुरू कर दी गई है। तो बता दें महिला को निकालने के लिए वहां रेस्क्यू ओपेरेशन चलाया गया है। हालांकि बता दें कि ये पूरी घटना यूपी के झांसी की बताई जा रही है, जहां पर एक खदान पर मौजूद पति पत्नी वहां काम करते थे। पति जैसे ही पानी पीने के लिए गया, खदान में कुछ मिट्टी धंस गई और इसी वजह से ये हादसा हुआ। तो बता दें कि महिला को निकालने के लिए लगातार रेस्क्यू ओपेरेशन चलाया जा रहा है। ये तस्वीरें बयां कर रही है किस तरीके से पोकलैंड मशीन के माध्यम से वहां पर पत्थर हटाकर अब महिला को बाहर निकालने की जुगत की जा रही है। सभी जो लोग हैं वहां पर मौजूद है। हालांकि अभी तक पता नहीं चल पाया है कि महिला वहां ठीक है कि क्या फिलहाल स्थिति है वहां की।